त्योहार हो या कोई भी शुब काम हो मीठे में जो सबसे पहला नमबर आता है वो होता है खीर का तो आज भी आपके साथ शेयर करने जा रहे हूं एक दम जटपट इंस्टेंट वाली खीर जिसको आप बिलकुल भंडारे की तरह रबडीदार मलाईदार बनाएंगे चाहे पत तो बिलकुल भंडारे जैसे शादिय वाली एकदम मलाईदार खीर आपकी पताफट तयार होगी कि जिसके सामने आप रबडी भी छोड़ देंगे तो चलिए शिरू करते हैं हाई एब्रीवन मैं हूँ पारूल और कुक्वित पारूल में आपका बहुत-बहुत स्वागत ह यहां पर मैंने लिये हैं लगवग 80 ग्राम चावल अगर मैं कप से बोलू तो आते कप से थोड़ा कम यहां जो आपको खीर बनाने के लिए चावल लेना है वो आप कोई भी रैगुलर राइस जो भी यूज करते हैं वो ले सकते हैं बास्मती की बिलकुल जरुवती है ऐसा चावल लेने से खीर को बनाने में सबे भी कम लगता है और साथ की साथ जल्दी पक भी जाता है आपके अगर वो छोटा वला चावलो खीचडी वला तो वो भी यूज कर सकते हैं तो सबसे बहले हम चावल को बढ़िया से दो लेंगे दो से तीन बार उसके बाद हमें रखन के अंदर और यह लीजे मैंने चावल का सारा पादी चली से निकाल दिया आप देख सकते हैं बिल्कुल पानी नहीं है अब देखते हैं नेक्स्ट स्टेप अब आप ग्रेस पर चड़ाई एक बड़ी सी कड़ाई या पैन थोड़ा सा फैला बढ़ा लीजे जिससे कि आप को असारी से खतका पाई यादि की बॉयल कर पाई अब यहां कड़ाई में सबसे पहले हम डालें थोड़ा सा पादी ऐसे बनके चली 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 डाले और पूरे पादी को इस तरह रोटेट कर दे यानि गुमा दे इसे क्या होगा जो दूद है वो तेले में बिल्कुल चिप मेरी गारेंटी है आप एक तम बढ़िया रब्लीदार मलाईदार खीर बना पाएंगे क्योंकि मैं आपको बताऊंगे कुछ खास सीक्रेट टिप्स और दूद में मीडियम हाई फ्लेम पर आने देंगे हम उबाल एक स्पैटूला या चममच आप इस तरह से दूद में डाल और यहां पर मैंने लिए थोड़े से ड्राइफूट्स खीर में ड्राइफूट्स डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है आप लाइक करें तो डाले वरना आप इससे स्टेप को स्किप कर सकते हैं प्लेन खीर भी बना सकते हैं वो भी बढ़िया लगती है तो यहां पर मैंने यहें लगबग 5-6 बादाम जिनको मैंने छोटा-छोटा कट कर लिया है पाँचे कटेवे काजू और थोड़े से पिस्ता बारी कटेवे और एक बड़ा चमच किशमिश ली है और घी के गरम होते ही फ्लेम को आप लो कर दीजे लो फ्लेम पर हम सारी ड्राइफूट्स में किशमिश नहीं डालेंगे उसको बाद में डालेंगे इस तरह से ड्राइफूट्स आप घी में थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे ना स्वाद एकदम दुगना हो जाएगा बहुत ही बढ़िया लगता है वैसे चाहे आप बिना रोस्ट के भी ढाल सकते है मैं वह बिल्कुल व करना ना भूलें और इधर दूद को भी बीच में चलाते रहें यह बहुत ही जरूरी है जो भी मलाई आए उसे बीच में मिक्स करते जाए उससे उसमें फैट कंटेंट बढ़ेगा और रिचनास आईगी आपकी खीर में यह लीजे तो सारे ही ड्राइफूट्स हलके करना है ऐसा करने से जो खीर है उसके अंदर बहुत ही सौनी सौनी खुषबू आएगी और चावल जल्दी पकेंगे भी बहुत ज्यादा स्वादिस पतलब ऐसे समझ लीजे दूसरे ही लेविल की आपकी खीर बढ़ेगी बहुत ही बढ़िया तो बस चावल बढ़िया खु है जासे कि आप डि Tech ऑ गगे जैसे के था सतश लगदे घाए दोड़िया सब उसके वर लग रहा है तो बस असरे लिए निकाल रही है गो एक राएं निकल रही हैं तूच्चा यहां मैं रहीं कटारी में इसमें डालेंसे तो चावल भूल शूड़िया बहुत के अनसने सब भूल कर रखेते न घी में सारे चावल आप इसमें एट कर दें और लो मीडियम फ्लिम पर चावल को दूद के साथ बढ़िया से हम पकाएंगे बहुती जल्दी आप देखेंगे कि दूद गाड़ा होने लगेगा और चावल बढ़िया से एक दम नरम फूल कर दूद के साथ म अब यह जो जरूरी बात है वह यह कि चावल जब आप दूद में इस तरह से पकाते हैं तभी वह असली वाली खीर का टेस्ट आता है तो बस इस स्टेश मेर आथा हमारी नेक्स्स जवर्दस ट्रिक जिससे आप पतले दूद से भी एकदम रवडी-दार खीर तायार कर सकें कि आप लगबग तीन चमच दूद सिंपल नर्मल रूम टेंपरिचर में ने दूद लिया है और सभी चीजों को एक ग्रेंडिंग जार में डाल करके इसका एकदम बढ़िया स्मूथ पेस्ट हम तयार करेंगे इसका जो पेस्ट तयार होगा यह बिलकुल काम करेगा आपके कंडेंस मिल्क जैसा बहुत ही बढ़िया ट्रिक है आप करके देखिएगा मजा आ जाएगा टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा क्योंकि जो चावल में माल होता है वो पूरा पिस्ट करके दूद के साथ एकदम मर्ज हो जाएगा काजू उसको क्रीमी और जिचनेस देंगे और यह लीजे आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट और पूरे मिक्स को हम डाल देंगे खीर में आप देखिएगा कि खीर कितनी जल्दी गाडी होगी पूरा आपका समय बच जाएगा और इसमें एकदम वैसी ही कंसिस्टेंसी आ जाएगी जैसे आपने खीर में कंडेंस मिल् और यह देखिए कितनी जल्दी हमारी खीर एकदम गाडी तयार हो यह देखिए आप देख सकते हैं के पूरी स्पून एकदम कोट हो रही है यह देखिए बिल्कुल भी समय नहीं लगता है जब हम काजू और चाबल का जो उपने पेस तयार कि उसको डालते हैं तो तुरंती उसके बाद यह इस तरह से एकदम क्रीमी जैसे आपने इसमें कंडेंस मिल टाला हो एकदम गाडी इस तरह तयार हो जाती है इस स्टेज पर मैस में डाल रही हूं पार्च बड़े चमबच चीनी आप अपने स्वात कर सकते हैं और अच्छे से चीनी को भी करेंगे मिक्स और में डाल रहे हूं थोड़ा सा एक चोटी चममाच और इसे भी करेंगे मिक्स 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 बहुती जल्दी चीनी खुल जाएगे और अब भी आप इसका टेक्चर देख सकते हैं कि ऐसी रबडीदार खीर आपने पहले कभीरी बराई होगे और वह भी बिना किसी मिल्क पाव जाएगे और थोड़े से गार्देशन के लिए बचा लेंगे मैं बस आपको इतना ही बोलोगी यह इतनी स्वादभरी खीर बनेगी कि आप हमेशा खीर मेरी तरीके से बनाएंगे यह जो चीज देख रहे हैं यह नहीं आपाती है जब हम दूद को कितना भी गाड़ा करकर बनाते तक टाइम भी लग जाता है लेकिन यह जो टेक्स्टर आया है यह आपका है जो चाबल हमें पीस कर डाले और काजू डाले थोड़ा सा एक बस अबाल इसमें लो मीडिम फ्लेम पर आने देंगे और ऐसे भी काड़ी हो गई है मेरे पस ना यह थोड़ी सी चिरोंजी तो मुझे अभी दिख गई तो मैं फटाफट से यह भी इसमें मसल कर डाल देती हूं बहुत अची लगती है चिरोंजी और इसको भी करिए मिक्स तोहार की खीर बना रहे है तो तोहार की तरह रिचोनी चाहिए ना बहुत ही शांदार खीर हमारी बन कर के तयार है गैस को ब अब मुझे फटा-फट कॉमेंट करके बताएगे आपको मेरा आज का यह इंस्ट खीर को नाने का तरीका कैसा लगा और यह लिजे बिलकुल तयार है हमारी तोहार इस्पैशल रबडी-दार-मलाई-दार भंडारे-स्टाइल और दावत-स्टाइल खीर इसकी कंजिस्टें यह एकदम गाड़ा वाला टैक्स जैसे आपने इसको कंडेंस मिल्क डाल कर बनाया हो आप जरूर बनाये इस तोहार पर मेरे तरीके से खीर बना कर देखी आपको बहुत ही बसंदाएगी जो टिप्स मेरे आपको साथ शेयर किया आपके बहुत काम आएंगी और इस तरह से अधी का बर्क लगा कर जब आप इसे सर्फ करेंगे तो कोई मानेगा ही नहीं कि यह खीर है और इस खीर को आप इस तरह बना कर के लगबग तीन दिन के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं बिल्कुल भी जल्दी खराब नहीं होगी परफेक्ट खीर बने की पहरी बात मही अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए फ्रेंड्स तो प्लीज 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 चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले हैं इसी तरह मेरे इंस्टाग्राम और फेस्बुक पेश को भी जरूर फॉलो करें और सभी रसिपीस की डिटेल्स आप मेरी सब्सक्राइब कुक्वित पारूल जै है जै भारत